google analytics setup. आज के इस Video में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं किस तरीके से आप लोग google analytics का सेटअप अपनी वेबसाइट में कर सकते हैं, चाहे आपकी वेबसाइट WordPress के ऊपर हो, blogger के ऊपर हो या फिर एक नॉर्मल HTML की वेबसाइट हो। google analytics आपकी वेबसाइट के लिए कितना इंपॉर्टेंट है और इसका क्या बेनिफिट रहता है आपकी वेबसाइट के लिए, आपके लिए, ये सब कुछ आज के इस Video में मैं आपको बताने वाला हूँ। हो सकता है कि google analytics का नाम सुन के बहुत सारे लोग इस Video को बंद करने की सोच रहे हो, बट मैं आपको इस Video में बताने वाला हूँ कि google analytics का कोड जैसे कि पहले आप लोग यूज़ करते थे, आप लोगों को बहुत ईजिली मिल जाता था। गूगल ने थोड़ा अपना प्रोसेस चेंज कर दिया है, तो इसलिए 2021 में अगर आपको google analytics का सेटअप करना है तो ये Video आपको ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि इस Video में मैं आपको उसका नया तरीका बताने वाला हूँ कि कैसे आप google analytics के कोड को फाइंड कर सकते हैं और अपनी वेबसाइट में लगा सकते हैं। Video स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर देना, ताकि इन फ्यूचर मेरी जितनी भी Video है वो आप लोगों तक पहुंचती रहे। मैं अपने इस चैनल के ऊपर WordPress, web development, SEO, make money online, इससे रिलेटेड काफ़ी Video बनाता रहता हूँ। सो आप लोग अगर इन चीज़ों में इंटरेस्ट रखते हैं तो आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना चाहिए। और साथ ही साथ आप मेरी वेबसाइट के ऊपर आकर भी काफ़ी कुछ सीख सकते हैं ब्लॉगिंग एंड एफिलिएट से रिलेटेड। अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो आप यहाँ पर इस फॉर्म में सब्सक्राइब कर सकते हो और इस टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो, जहां पे मैं डेली बेसिस में कुछ ना कुछ अपडेट करता रहता हूं, चाहे वो मेरी अर्निंग हो, चाहे वो ब्लॉगिंग हो या फिर एफिलिएट के बारे में। तो टॉपिक को शुरू करते हैं। सबसे पहले कि google analytics कोड आपकी वेबसाइट के लिए ज़रूरी क्यों है। google analytics कोड आपकी वेबसाइट को टोटली मॉनिटर करता है। वो आपकी वेबसाइट में होने वाली हर एक्टिविटी को, हर यूज़र को, हर एंगेजमेंट को पूरा मॉनिटर करता है। आपकी वेबसाइट का यूज़र कहाँ से आ रहा है, कौन से सिटी से आ रहा है, स्टेट से आ रहा है, कौन से ब्राउज़र से आ रहा है, कौन सी डिवाइस से आ रहा है, और उसका उसके बाद रिएक्शन क्या है, कितनी देर वो रुकता है या फिर आते ही चला जाता है। उस वेबसाइट पे आना, आपकी वेबसाइट के आने के बाद वो कौन कौन से पेजेस को विजिट करता है, वो सब चीज़ें google analytics से आप मॉनिटर कर सकते हो बहुत ही आसानी से। इसलिए आपको अपनी वेबसाइट के ऊपर google analytics का कोड ज़रूर लगाना चाहिए। ये आपकी वेबसाइट को अच्छे से मॉनिटर करता है और आपको हेल्प करता है कैसे अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हो, अपनी वेबसाइट को इम्प्रूव कर सकते हो। सो, आज की इस Video में मैं आपको बताने वाला हूँ google analytics का अगर आपको सेटअप करना है तो आप कैसे कर सकते हो। सो, सबसे पहले आपको गूगल पे टाइप करना है google analytics, पहले लिंक पे करना है आपको क्लिक। एंड फर्स्ट टाइम जब आप आएंगे google analytics पे क्लिक करके तो यहाँ पे इस तरह का कुछ आपको स्क्रीन दिखाई देगी। आपको यहाँ पे स्टार्ट मेजरिंग पे करना है क्लिक। सो यहाँ पे आपको अपना अकाउंट का नाम डालना है। मैं यहाँ पे web technical tips dot online लिख लेता हूँ। एंड उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है आपको और नेक्स्ट के बटन पे करना है क्लिक। यहाँ पे आपको प्रॉपर्टी नेम डालना है, तो यहाँ पे मैं वेबसाइट का एड्रेस डाल देता हूँ, जो मेरी वेबसाइट का एड्रेस है। इसको मैं कॉपी करता हूँ एंड इसको यहाँ पे सिंपल पेस्ट कर देता हूँ। एंड उसके बाद यहाँ पे रिपोर्टिंग टाइम जोन ये चेंज कर लेते हैं, हम इंडिया कर लेते हैं सारा। तो हम इंडिया से हैं तो हम इंडिया का ही यहाँ पे कर लेंगे।
उसके बाद यहाँ पे करेंसी से हमारे को वैसे कोई मतलब नहीं है, यहाँ पे हम कुछ करेंसी का नहीं करने वाले, तो इसको आप ऐसे भी छोड़ सकते हैं, इसको हम स्किप कर सकते हैं। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे करना है क्लिक। नेक्स्ट पे करने के बाद आपको बताना है कि आप जो आपकी जो वेबसाइट है उसमें कितने लोग काम कर रहे हैं, जैसे एक से दस हैं या फिर मीडियम साइज़ है, लार्ज साइज़ है, वेरी लार्ज है। तो यहाँ पे मैं अकेला हूँ तो मैं यहाँ पे वन टू टेन सेलेक्ट कर रहा हूँ और उसके बाद ये सारी चीज़ें आप सेलेक्ट कर सकते हो या फिर आप पढ़ सकते हो how do you intend to use Google analytic with your business. तो यहाँ पे किस चीज़ के लिए आप यूज़ कर रहे हो आप सब में टिक कर सकते हो करना चाहो तो। एंड देन क्रिएट पे करना है क्लिक आपको। एंड यहाँ पे आने के बाद आपको सिंपली इंडिया सेलेक्ट करना है, क्योंकि हम इंडिया से तो हम सब कुछ इंडिया का ही रखेंगे, टर्म्स कंडीशन वगैरह सब कुछ हम इंडिया की ही रखेंगे। इसको टेक करना है, देन इसको टेक करना है और आई एक्सेप्ट पे बटन पे करना है क्लिक। सेव पे करना है आपको क्लिक। नाउ यहाँ पे आने के बाद ये आपकी वेबसाइट थी तो आपको सिंपल वेब पे करना है क्लिक और आपकी वेबसाइट का एड्रेस डालना है। एंड यहाँ पे आपको स्ट्रीम नेम डालना होगा कुछ भी, आप इसको वेबसाइट कर सकते हो। एंड क्रिएट स्ट्रीम के बटन पे करना है आपको क्लिक। सो भी हमारे को हमारा कोड मिल चुका है, एनालिटिक कोड मिल चुका है। ये हमारा एनालिटिक कोड है, आपको सिंपल इसको कॉपी करना होता है और blogger में जाना होता है, सेटिंग में, वहाँ पे जाके अपने इस एनालिटिक कोड को पेस्ट करना होता है। अभी आपको स्क्रीन पे ये इमेज दिख रही है, इस इमेज के ऊपर मैंने यहाँ पे टिक कर रखा है। जब आप blogger की सेटिंग पे जाते हैं तो यहाँ पे आपको इस तरीके का ऑप्शन दिखेगा, वहीं पे जाके आपको ये पेस्ट करना होता है। अब बात आती है कि अगर आपको ये वेबसाइट के अंदर डालना है तो वेबसाइट के अंदर कैसे डाल सकते हो, WordPress की वेबसाइट के अंदर डालना है तो कैसे डाल सकते हो। उसके लिए सिंपल आपको इसको क्रॉस करना है। उसके लिए आपको सिंपल यहाँ पे क्लिक करना है गूगल साइट टैग, इस पर आपको करना है क्लिक और ये रहा आपका गूगल एनालिटिक कोड। आपको इस कोड को कॉपी करना है, सिंपल यहाँ से आप कॉपी करेंगे एंड अब मुझे इस कोड को पेस्ट करना है अपनी WordPress की वेबसाइट के अंदर। अगर मेरी वेबसाइट WordPress में नहीं है, एक नॉर्मल HTML website है या फिर कोर PHP पे भी वेबसाइट है, तो सिंपल इस टैग को आपको हेड टैग के अंदर डालना होता है या फिर आप फुटर में बॉडी से पहले डाल सकते हो, दोनों जगह कहीं भी डाल सकते हो। मैं आपको अपनी WordPress की वेबसाइट पे इसको करके दिखा देता हूँ कि कैसे डालना है। उसके लिए सिंपल मैं अपने WordPress के डैशबोर्ड पे लॉगिन कर लेता हूँ। WordPress पे मैंने अपने डैशबोर्ड पे लॉगिन कर लिया है। अब मुझे अपीयरेंस में आना है और इस पर करना है थीम एडिटर पे क्लिक। थीम एडिटर पे आने के बाद यहाँ पे आपको हेडर या फिर फुटर दो फाइल को फाइंड करना पड़ेगा। अगर हेडर में डालना है तो बता देता हूँ कहाँ डालना है, फुटर में डालना है तो कहाँ डालना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। हेडर फाइल को आपको सिलेक्ट करना है, थीम एडिटर हेडर डॉट पी एच पी। इसमें आपको ये जो हेड टैग क्लोज हो रहा है, ये वाला हेड टैग जो क्लोज हो रहा है इससे पहले डालना होता है, या तो आप यहाँ पे डाल सकते हो या फिर आप फुटर टैग को सिलेक्ट कर सकते हो।
फुटर टैग को सिलेक्ट करने के बाद आपको सिंपली नीचे आना है और बॉडी टैग से पहले आप इसको सिंपल पेस्ट कर सकते हो एंड इसको आपको अपडेट करना है। आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि कोड डालते हुए बहुत ध्यान से आपको डालना है, कहीं इधर उधर कोई कोड आपसे डिलीट या फिर बैक स्पेस का बटन नहीं दबना चाहिए। सिंपल आपको बॉडी से पहले डालना है, या तो फिर अगर आप हेडर फाइल सेलेक्ट कर रहे हो तो हेड टैग जहाँ क्लोज होता है उससे पहले डालना है। तो ये तो रहा आपको WordPress में डालना है तो ऐसे डाल सकते हो। blogger का मैंने आपको बताया कि blogger के सेटिंग में जाके आपको वहाँ पे ऑप्शन मिलता है, जैसे कि मैंने आपको अभी दिखाया था, पहले बताया था कि जो इमेज में मैंने आपको बताया था कि ये कोड आपको मिलता है सिंपल। इस कोड को सिर्फ आपको कॉपी करना होता है और इस कोड को आपको वहाँ पे पेस्ट करना होता है। और इसी तरीके से अगर आपकी website HTML पे बनी हुई है, core S normal H T M L website है, स्टैटिक वेबसाइट है, या फिर कोर पी एच पी पे भी बनी है, तो वहाँ पे भी आपको सिंपल ऐसे ही करना होता है। जहाँ पे आपकी वेबसाइट का बॉडी टैग क्लोज हो रहा है, बस उससे पहले इस कोड को आपको पेस्ट कर देना है। दैट्स इट. चाहे आपकी वेबसाइट WordPress पे हो, blogger पे हो, या फिर एक नॉर्मल HTML website हो, आपको अपनी वेबसाइट में एनालिटिक कोड डालना हो तो कैसे डाल सकते हैं। अभी हमने एनालिटिक कोड डाल दिया, इसको टेस्ट करके देख लेते हैं क्या ये वेबसाइट के साथ हमारे कनेक्ट हुआ है या फिर नहीं। इसको कर दिया है हमने अपडेट एंड डैशबोर्ड पे चले जाते हैं, एक बार वेबसाइट को ओपन करके देखते हैं। इसको कर लेते हैं कॉपी एंड इसको एक बार हम इंकॉग्निटो मोड में ओपन करके देख लेते हैं वेबसाइट को, और यहीं पे हम अपना एनालिटिक को भी खोल लेते हैं। रियल टाइम चेक करते हैं इसका रियल टाइम दिखाई दे रहा है या फिर नहीं दिखाई दे रहा है। सो अभी आप यहाँ पे देख रहे हैं, वहाँ पे मैंने एनालिटिक कोड खोल के रखा हुआ है यहाँ पे, तो यहाँ पे हमारा यहाँ पे वन दिखा रहा है रियल टाइम यूज़र। सो यहाँ पे देख रहे हैं फ्रेंड्स, आपके सामने मैंने दो जगह खोल रखी है, एक यहाँ पे वेबसाइट खोल रखी है, एक मैंने इंकॉग्निटो मोड में खोल रखी है। यहाँ पे दो दिखा रहा है हमारे को रियल टाइम एक्टिविटी। अभी इस रियल टाइम पे क्लिक करके हम किसी पेज पे जाके देखते हैं, वहाँ पे पता चल जाएगा हमारे को कि हमारे रियल टाइम एक्टिविटी क्या है और कैसे है। जैसे मैं दिल्ली से बिलोंग करता हूँ तो मैंने यहाँ पे ओपन किया, इसने यहाँ का मुझे दिखा दिया। अभी ये होम पेज है, होम पेज के दोनों यूज़र हैं। अभी मैं कोई एक इंटरनल पेज खोलता हूँ, जैसे मेरा ये एलिमेंटर रिव्यू का मैंने एक डाल के दिखाया था आपको। अभी देखते हैं यहाँ पे चेंज होता है कि नहीं होता। सो अभी आप देख रहे हैं यहाँ पे एलिमेंटर वाला मैंने ओपन किया, यहाँ पे एलिमेंटर वाला भी आ गया। सो इस तरीके से एनालिटिक आपकी वेबसाइट के लिए कितना इंपॉर्टेंट है आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपकी वेबसाइट पे आने वाला यूज़र, एक एक यूज़र कहाँ से है, कौन से स्टेट से है, कौन से डिवाइस से है, कौन से ब्राउज़र से है, एंड उसने जो पेज व्यू कितना किया, कितना नहीं किया, कितनी देर आपकी वेबसाइट पर रुका, आपके होम पेज पे अगर आया तो उस होम पेज से किसी और पेज पे गया कि नहीं गया, उसकी रिटेंशन क्या थी, उसके इंगेजमेंट क्या थी, डेमोग्राफी, सब कुछ एक एक चीज़ आप google analytics की हेल्प से पता चल जाता है। तो आपको अपनी वेबसाइट के अंदर ये google analytics का टैग जरूर यूज़ करना चाहिए। ये आपकी वेबसाइट की एक्टिविटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टूल है जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है गूगल की तरफ से। तो आपको इस टूल को ज़रूर यूज़ करना चाहिए। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये video अच्छी लगी होगी। Video अच्छी लगी होगी तो Video को लाइक शेयर जरूर करना। चैनल भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि इसी तरह की Video आप लोगों तक आसानी से मैं पहुँचा सकूँ। जल्दी मिलूंगा एक न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।